ओम शांती 22 सितंबर 2024 प्यारे मीठे अव्यक्त बापतादा के आज के मीठे मधुर महवाक्य ओरिजनल मुर्ली डेट 18 जैनूरी 2002 मुर्ली का शिर्षक है स्नेही की शक्ती द्वारा समर्थ बनों सर्व आतमाओं को सुख शांती की अंचली दो आज समर्थ बाप अपने स्मृती स्वरूप समर्थ स्वरूप बच्चों से मिलने के लिए आए है आज विशेश चारों और के बच्चों में स्नेही की लहर लहरा रही है विशेश ब्रह्मा बाप के स्नेही की यादों में समाई हुए है यह स्नेह हर बच्चे के इस जीवन का वर्दान है पर मात्म स्नेह नहीं आप सबको नई जीवन दी है हर एक बच्चे को स्नेह की शक्ती नहीं बाप का बनाया यह स्नेह की शक्ती सब सहच कर देती है जब स्निह में समा चाते हो तो कोई भी परिस्थिती सहच अनुभव करते हो बाप दादा भी कहते हैं कि सदा स्निह के सागर में समाए रहो स्निह छत्रचाया है जिस छत्रचाया के अंदर कोई माया की परच्छाई भी नहीं पढ़ सकती सहच माया जीत बच जाते हो जो निरंतर स्नेह में रहता है उसको किसी भी बात की मेहनत नहीं करनी पड़ती है स्नेह सहज बाप समान बना देता है स्नेह के पीछे कुछ भी समर्पित करना सहज होता है तो आज भी अमृत वेले से हर एक बच्चे ने स्नेह की माला बाप को डाली और बाप ने भी स्नेही बच्चों को स्नेह की माला डाली जैसे इस विशेश स्मृती दिवस में अर्थार स्नेह के दिन में स्नेह में समाई रहे ऐसे ही सदा समाय रहो तो मेहनत का पुरुशार्थ करना नहीं पड़ेगा एक है सनही के सागर में समाना और दूसरा है सनही के सागर में थोड़े समय के लिए दुपकी लगाना तो कई बच्चे समाय हुए नहीं रहते हैं चल्दी से बाहर निकल आते हैं इसलिए सहज मुश्किल हो जाता है तो समाना आता है समाने में ही मज़ा है ब्रह्मा पाप ने सदा बाप का सनह दिल में समाया इसका यादकार कलकता में दिखाया है गंगा सागर में समाती है अब बाप दादा सभी बच्चों से यही चाते हैं कि बाप के प्यार का सबूत समान बनने का दिखाओ सदा संकल्प में समर्थ हो अब व्यर्थ का समाक्ती समारो मनाओ क्योंकि व्यर्थ समर्थ बनने नहीं देगा और जब तक आप निमित बने हुए बच्चे सदा समर्थ नहीं बने हैं, तो विश्व की आतमाओं को समर्थी कैसे दिलाएंगे? सर्व आतमाओं शक्तियों से बिलकुल खाली हो, शक्तियों की भिकारी बन चुकी हैं, ऐसे भिकारी आतमाओं को हे समर्थ आतमाओं इस भिकारी पन से मुक्त करो, आतमाओं आप समर्थ आतमाओं को उकार रही हैं, हे मुक्तिदाता के बच्चे, मास्टर मुक्तिदाता हमें मुक्ति दो, क्या ये आवाज आपके कानों में नहीं पड़ता, सुनने नहीं आता, अब तक अपने कोखी मुक्त करने में बिजी हैं क्या? विश्व की आतमाओं को बेहत स्वरूप से मास्टर मुक्तिदाता बनने से स्वयम की छोटी छोटी बातों से स्वता ही मुक्त हो जाएंगे अब समय है कि आतमाओं की पुकार सुनो, पुकार सुनने आती है ये नहीं आती है? परेशान आतमाओं को सुक शान्ती की अंचली दो यही है ब्रह्मा बाप को फॉलो करना आज विशेश ब्रह्मा बाप को याद ज्यादा किया ना ब्रह्मा बाप ने भी सभी बच्चों को स्मृती और समर्थी स्वरूप से याद किया कई बच्चों ने ब्रह्मा बाप से रूरियान करते मीठा मीठा उलेना भी दिया कि आप इतना जल्दी क्यों चले गए और दूसरा उलेना दिया कि हम सब बच्चों से छुटी लेकर क्यों नहीं गए तो ब्रह्मा बाप ने बोला कि मैंने भी शिर्फ बाप से पूछा कि हमें अचानक क्यों बुला लिया तो बाप ने बोला अगर आपको कहते कि छुटी लेके आओ तो क्या आप बच्चों को छोड़ सकते थे या बच्ची आपको छोड़ सकते थे आप अर्जुन का तो यही यादगार है कि अंत में नश्टो मोहा स्मिती स्वरूपी रहे हैं तो ब्रह्मा बाप मुस्कुराए और बोले कि ये तो कमाल थी जो बच्चों ने भी नहीं समझा कि जा रहे हैं और ब्रह्मा ने भी नहीं समझा जा रहा हूं सामने होते भी दोनों तरफ चुप रहे क्योंकि समय प्रमान सन शोज पादर का पार्ट ड्रामा की नूद थी इसको कहते हैं वह ट्रामा वह सेवा का परिवर्तन नूदा हुआ था ब्रमा पाप को बच्चों का बैकबोल बनना था तो अव्यक्त रूप में फास्ट सेवा का पार्ट बजाना ही था विशेश आज डबल विदेशियों ने बहुत मीठे मीठे उलाने दिये हैं डबल फॉर्णर्स ने उलाने दिये डबल फॉर्णर्स ने ब्रमा पाप को बोला सिर्फ दो तीन साल आप रुख जाते तो हम देख तो लेते तो ब्रमा पाप ने हंसी में बोला हंसी की तो ड्रामा से बात करो ड्रामा ने ऐसा क्यों किया लेकिन ये लास्ट सो फास्ट का एक्जाम्पल बनना ही था चाहे भारत में चाहे विदेश में इसलिए अभी लास्ट सो फास्ट का प्रत्यक्ष सबूत दिखाओ जैसे आज समर्थ दिवस मनाया ऐसे ही अब हर दिन समर्थ दिवस हो किसी पी प्रकार की हलचल न हो जो ब्रह्मा बापने आज के दिन तीन शब्दों में शिक्षा दी निराकारी, निर्विकारी और निर अहंकारी इन तीन शब्दों के शिक्षा स्वरूप बनो मन्सा में निराकारी, बाचा में निर अहंकारी, कर्मना में निर्विकारी, सेकंड में साकार स्वरूप में आओ, सेकंड में निराकारी स्वरूप में स्थित्थो जाओ, ये अभ्यास सारे दिन में बार बार करो, ऐसे नहीं सिर्फ याद में पैठने के टाइम निराकारी स्टेज में स्थित रहो लेकिन बीच बीच में समय निकाल इस देभान से न्यारे निराकारी आत्मा स्वरूप में स्थित होने का अभ्यास करो कोई भी कारे करो, कारे करते भी ये अभ्यास करो कि मैं निराकार आत्मा इस साकार करमेंद्रियों के आधार से कर्म करा रही हूँ निराकारी स्थिती करावन हार स्थिती है, करमेंद्रियां करन हार है, आत्मा करावन हार है तो निराकारी आत्म स्थिती से निराकारी बाप स्वत ही याद आता है जैसे बाप करावन हार है ऐसे मैं आत्मा भी करावन हार हूँ इसलिए कर्म के बंधन में बनेंगे नहीं नारे रहेंगे क्योंकि कर्म के बंधन में फसने से ही समस्याइं आती हैं सारे दिन में चेक करो करावन हार आत्मा बन कर्म करा रही हूँ अच्छा अभी मुक्ती दिलाने की मशीनरी तीवर करो अच्छा इस बारी जो इस कल्प में पहली बार आए हैं वह हात उठाओ तो नए नए आने वाले बच्चों को बाप तादा विशेश याद प्यार दे रहे हैं कि समय पर बाप को पहचान बाप से वर्से के अधिकारी बन गये हैं सदा अपने इस भागे को याद रखना कि हमने बाप को पहचान लिया अच्छा दबल फॉरनर्स हाथ उठाओ बहुत अच्छा Double foreigners को बाप दादा कहते हैं कि ब्रह्मा के संकल्प की पैदाईस हैं एक हैं direct मुख द्वारा वंचावली और दूसरे हैं संकल्प द्वारा वंचावली तो संकल्प शक्ती बड़ी महान होती है जैसे संकल्प शक्ती fast है ऐसे ही आपकी रचना Double Foreigners, Fast पुरुशार्थ और Fast प्रालब्द अनुभव करने वाले हैं इसलिए सारे प्रामन परिवार में Double Foreigners, Double सिकील दे हो भारत के भाई बेहने आपको देख करके खुश होते हैं वहाँ Double Foreigners, वहाँ, Double Foreigners को खुशी होती है न, कितनी खुशी है बहुत है, कोई ऐसी चीज ही नहीं है जिससे तुलना कर सकें Double Foreign में भी सुन रहे हैं, देख भी रहे हैं अच्छा है, यह Science के साधन आपको बेखत की सेवा करने में बहुत साथ देंगे और सहज सेवा कराएंगे आपकी स्थापना के connection से ही यह Science की भी तीवरगती हुई है अच्छा, सभी पांडव समर्थ है ना, कमजोर तो नहीं, सब समर्थ हैं और शक्तियां, समान बाप, शक्ति से ना हूँ, शक्तियों की शक्ति माया चीत बनाने वाली है अच्छा, आज विशेश श्रिंगार करने वाले भी आए हैं कलकता के भाई बैने फूल लेकर आए हैं, सब जगें फूलों से बहुत अच्छा श्रिंगार किया है यह भी स्रे की निशानी है, अच्छा है, अपना स्रे का सबूत दिया अच्छा, तीचर्स हाथ उठाओ, हर ग्रुप में तीचर्स बहुत आती हैं, तीचर्स को चांस अच्छा मिल जाता है सेवा का प्रत्यक्ष फल मिल जाता है, अच्छा है, अभी अपने फीचर्स वारा सबी को फ्यूचर का साक्षात कार कराओ, सुना, क्या करना है अच्छा, मदुबन माले हाथ उठाओ, बहुत अच्छा, मदुबन मालों को चांस बहुत मिलते हैं इसलिए बाप तादा कहते हैं, मदुबन माले हैं, रूहानी चांसलर चांसलर हो ना, सेवा करनी पड़ेगी, फिर भी सबको मदुबन निवासी, राजी तो कर लेते हैं ना इसलिए बाप तादा मदुबन वालों को कभी भूलते नहीं है मदुबन निवासियों को खास याद करते हैं मदुबन वालों को क्यों याद करते हैं क्योंकि मदुबन वाले बाप के प्यार में मिजॉरिटी पास है मिजॉरिटी बाप से प्यार अटूट है कम नहीं हैं मदुबन वाले, बहुत अच्छे हैं इन दौर सोन के सेवाधारी आए हैं इन दौर सोन वाले हाथ उठाओ, बहुत हैं, अच्छा है सेवा करना, अर्थाथ, समीब आने का फल खाना सेवा का चांस लेना, अर्थाथ, पुन्य जमा करना दौाएं जमा करना, तो सभी सेवाधारियों ने अपना पुन्य का खाता जमा किया ये दौाएं वा पुन्य एक्स्ट्रा लिफ्ट का काम करती हैं अच्छा, देश वा विदेश, जो दूर पैठे भी समीब हैं सभी बच्चों को, बाप दादा स्ने के दिवस के रिटर्न में पदम गुना स्ने का याद प्यार दे रहे हैं बाप दादा देखते हैं कि कहां क्या बज़ता है, कहां क्या टाइम होता है लेकिन जाकती चोती अथक बन सुन रहे हैं और खुश हो रहे हैं बाप दादा बच्चों की खुशी देख रहे हैं बोलो सभी खुशी में नाच रहे हो ना, सभी कांध खिला रहे हैं हां बापा, जनक बच्ची भी बहुत मीठा मीठा मुस्कुरा रही है वैसे तो सब बाप को याद हैं लेकिन कितनों का नाम लें अनेक बच्चे हैं इसलिए बाप तादा कहते हैं हर एक बच्चा अपने नाम से पर्सनल याद-प्याद स्विकार कर रहे हैं और करते रहना अच्छा अभी एक सेकिन में निराकारी स्थिती में स्थित हो चाओ बाप तादा ने ड्रिल कर आई लिविंग बैल्यूस की ट्रेइनिंग चल रही हैं अच्छा सेवा का साधन है लिविंग बैल्यू कराते कराते अपनी लवली लिविंग का अभ्यास बढ़ाते रहना अच्छा, बाप दादा आज एक बात कुलजार बच्ची को कह रहे थे विशेश भुबारत दे रहे थे कि ब्रह्मातन की सेवा जैसे इस रत ने भी 33 वर्ष पूरे किये ये भी ट्रामा में पाठ है बाप की मदद और बच्ची की हिम्मत दोनों मिलकर पाठ बचाते हैं अच्छा, सर्व सदा स्नेह के सागर में समाई हुए सदा लव में लीन रहने वाले सदा करावन हार आत्मा स्वरूप में स्थित रहने वाले सदा तीन शब्दों के शिफ मंत्र को प्रत्यक्ष जीवन में लाने वाले सदा बाप की समान मास्टर मुक्ती दाता बन विश्व की आत्माओं को मुक्ती दिलाने वाले ऐसे सर्वश्रेष्ट आत्माओं को बाप दाता का याद प्यार और नमस्ते हम रुहानी बच्चों की रुहानी बाप दादा को दिल वर चान सिख्वा प्रेम से नमस्ते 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 ची Good morning बाबा, शुक्रिया बाबा दादी जी से आज के दिन बाप ने बच्चों को विशेश विश्व के सामने प्रत्यक्ष किया बाप करावन हार बने और बच्चों को करन हार बनाया अच्छा है, किस नही की लहर सभी को समा देती है अच्छा, शरीर को चलाने की विधी आ गई है ना चलाते चलाते बाप समान अव्यक्द बन जाएंगी सहज पुरुशार्थ है दुआएं सारे दिन में कोई भी नाराज नहीं हो दुआएं मिलें यह है फर्स्ट क्लास पुरुशार्थ सहज भी है, फर्स्ट भी है ठीक है ना, शरीर कैसे भी हो लेकित आत्मा तो शक्तिशाली है ना तो जो आप सभी बच्चों ने 14 वर्ष तपस्या की वे तपस्या का बल सेवा करा रहा है अभी तो आपके बहुत साती बन गए हैं अच्छे अच्छे सेवा के साती हैं बस आपको देखकर खुश होते हैं यही पहुत है, ठीक है वरिष्ट बड़े भाईयों से ड्रामा अनुसार जो सेवा के प्लान बनते हैं वे अच्छे बन रहे हैं और हर एक सदा संगठन में स्ने वा दुआएं लेने के लिए बालक सो मालिक का पाठ पक्का कर एक दो को आगे बढ़ाते हुए एक दो के विचारों को भी सम्मान देते हुए आगे बढ़ते हैं तो सफलता ही सफलता है सफलता तो होनी ही है लेकिन अभी जो निमित आतमाई हैं उनों को विशेश स्नेह के संबंद में लाना ये सब के पुरशार्थ को तीफर बनाना है स्नेह निस्वार्थ स्नेह जहां निस्वार्थ स्नेह है वे समान देंगे भी और लेंगे भी वर्तमान समय स्नेह की माला में सब को पिरोना यही विशेश आतमाओं का कार्य है और इससे ही सने संसकारों को परिवर्तन भी करा सकता है ज्यान हर एक के पास है लेकिन सने कैसे भी संसकार वाले को समीब ला सकता है सिर्फ सने के दो शब्द सदा के लिए उनके जीवन का सहारा बन सकता है निस्वार्थ स्ने जल्द से जल्द माला तयार कर देगा ब्रह्मा बापने क्या किया स्ने से अपना बनाया तो आज इसकी आवश्यक्ता है है ना ऐसे सोनी पत के लिए मीटिंग हो रही है वहाँ अनुभूती कराने के लिए साधनों का उपयोग कैसे करें वह तो प्लान बना रहे हैं हर एक के संकर्थ विचारों को जो विशेश मिज्वारिटी स्विकार करें वह बनाओ अनुभूती तब करा सकेंगे जब अनुभूती स्वरूप बनेंगे अच्छा वर्दान द्रिड़ता की शक्ति द्वारा सफलता प्राप्ट करने वाले त्रिकाल दर्शी आसन धारी भव द्रिड़ता की शक्ति श्रेष्ट शक्ति है जो अलबेले पन की शक्ति को सहज परिवर्दन कर देती है बाप दादा का परदान है जहां द्रिड़ता है वहां सफलता है ही सिर्फ जैसा समय वैसी विधी से सिद्धी स्वरूप बनो कोई भी कर्म करने के पहले उसके आदी मध्य अंत को सोच समझ कर कारे करो और कराओ अर्थात त्रिकाल दर्शी आसन धारी बनो तो अलबेलापन समाप्थ हो जाएगा संकल्प रूपी बीच शक्तिशाली द्रिड़ता संपन हो तो वानी और कर्म में सहच सपलता है ही स्लोगन सदा संतुष्ट रह सर्व को संतुष्ट करने वाले ही संतुष्ट मनी हैं ओम शांती आज के अव्यक्त इशाड़े जब तक किसी में अंश्मात्र भी कोई रस दिखाई देता है असार संसार का अनुभव नहीं होता है बुद्धी में ये नहीं आता कि ये सब मरे पड़े हैं तब तक उनसे कोई प्राप्ती की इच्छा हो सकती है लेकिन सदा एक के रस में रहने वाले एक रस स्थिती वाले बन जाते हैं उन्हें मुर्दों से किसी प्रकार की प्राप्ती की कामना नहीं रह सकती कोई विनाशीरस अपनी तरफ आकर्शित नहीं कर सकता उन्शान्ती